google pay में कैन सेंड sms का इशू एक कॉमन सी प्रॉब्लम है और बहुत सारे google pay यूजर्स के साथ ये आता है। तो आज के इस वीडियो में लाइव इस प्रॉब्लम को दूर करके दिखाएंगे और आप लोगों की कौन-कौन सी गलतियां होती हैं और आप लोग को करना क्या है, इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर बैंक सेलेक्ट करके अपना सिम भी सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हो could not send SMS का इशू आ चुका है। यहाँ पर एरोप्लेन मोड को ऑन करके ऑफ करने के लिए बोला जा रहा है। तो आप लोगों को करना क्या है, और सबसे पहले मैं आप लोगों को मेरे सिम में मेन बैलेंस कितना है ये भी मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ। तो सिंपली मेरा एयरटेल का सिम है तो मैं यहाँ पर डायल करता हूँ स्टार वन टू थ्री हैश। तो इसे यहाँ पर देख सकते हो कि एक रुपये से भी कम साठ पैसे के करीबन मेरे सिम के मेन बैलेंस में पैसे हैं। ठीक है, तो मैं आप लोग को यार ये दिखाना चाहता हूँ कि आप लोग कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो इसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। तो सिंपली यहाँ से कैंसिल करते हैं और यार मेरे फ़ोन में जो करंट में जो प्लान है, ठीक है, वो प्लान सेवेंटी नाइन रुपीज़ का था जो कि एक्सपायर अभी हो चुका है। ठीक है, तो यार सिंपली मैं अभी जा कर के सिंपली फ़ोन पे में अपना वन ट्वेंटी नाइन का रिचार्ज इसमें कंप्लीट करता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर प्रीपेड पे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ मोबाइल रिचार्ज पे, और यहाँ पे आने के बाद अपना सिंपली मोबाइल नंबर फिल कर ले रहा हूँ। जियो नंबर हमारे बैंक अकाउंट में लिंक है और जिस नंबर से मैंने google pay का आईडी बनाया है। ठीक, तो यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने सिंपली नंबर यहाँ पे इंटर कर लिया और इसके बाद यहाँ पर आ, मैं जो भी मेरा रिचार्ज है वन ट्वेंटी नाइन में यहाँ पर लिख देता हूँ। एक सौ उनतीस रुपये में आप लोग देख सकते हो कि एक जी बी डेटा मुझे मिल रहा है, साथ में अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग मैसेज का सारी सब सर्विसेज मिल रहा है। तो सिंपली मैं यहाँ से वन थर्टी वन यहाँ पर ले रहा है क्योंकि ये फ़ोनपे का अपडेटेड वर्जन है तो थोड़ा सा फ़ोनपे में चार्ज ले रहा है वैलेट में रिचार्ज करने का। तो यहाँ पर मेरा रिचार्ज सक्सेसफुल हो चुका है। तो चलिए मैं फिर से आप लोगों को लिंक करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ से मैं सिंपली बैक कर लेता हूँ, फिर से मैं ओपन करता हूँ google pay को। ठीक है, ये बैक हो गया, अब फिर से ओपन कर लिया। अब इसके बाद पासवर्ड मैंने यहाँ पर फिल कर लिया। इसके बाद सिंपली बैंक अकाउंट को लिंक करते हैं। तो सिंपली यहाँ पर पेटीएम पेमेंट बैंक यहाँ पे सर्च कर लिया, सिंपली एयरटेल सेलेक्ट करके। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा बैंक अकाउंट ऐड फाइंड हो रहा है यहाँ पर। तो आप लोग देख सकते हो मेरा बैंक अकाउंट जो है लिंक हो चुका है, ठीक है, ऐड हो चुका है google pay में। तो गाइस इस तरीके से आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम है आप लोगों का, उसे आप लोग को ध्यान से पहले देखना है कि आप लोगों का रिचार्ज क्या है, कौन सा है। ठीक है, तो यार आप लोग का देखो सेवेंटी नाइन रुपये का अगर कहीं एयरटेल में रिचार्ज करा रहे हो तो इसमें sms का आउटगोइंग नहीं है सर्विस। ठीक है, तो आप लोगों को वन ट्वेंटी नाइन का री रिचार्ज कराना पड़ेगा, यानी अनलिमिटेड ही कराना पड़ेगा, तभी आप sms भेज सकते हो, बैंक वेरीफाई कर सकते हो आप। अदरवाइज़ आप परेशान रहोगे, आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं होगा google pay से।
इसके अलावा भी गाइस बहुत सारे सर्विसेज हैं, जैसे कि मान लो डिफ़ॉल्ट एस सेटिंग है तो यार आप लोग को एक सिम निकाल देना है जो आपके बैंक अकाउंट में लिंक नहीं है और उस सिम को अपने उस फ़ोन में लगा लेना है जो बैंक अकाउंट में लिंक है। एक सिम जब रहेगा तो आपका बैंक अकाउंट इजीली लिंक हो जाएगा। इसके बाद आप रिमूव करके अनदर सिम भी दोनों सिम स्लॉट में लगा सकते हो आप, ठीक है। तो इस तरीके से यार आप लोग अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। और इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग के कमेंट का रिप्लाई देने का पूर्णतया कोशिश करूंगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।